दोस्तों नमस्कार, मैं आपका साथी Laxmikant pandit. और दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि आज मैं बात कर रहा हूँ पेंगोंग लेक की। जी हाँ, इन दिनों लेह लद्दाख और पेंगोंग लेक काफ़ी चर्चा में है। और <clears throat> जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि हमने इसका कुछ परिचय लिया है जो सार्वजनिक वेबसाइट से है। इसमें खासकर चीज़ें जिक्र करा है, कहाँ कहाँ घूमना चाहिए, कहाँ कहाँ नहीं घूमना चाहिए। क्योंकि यदि आप लेह लद्दाख जा रहे हैं तो पेंगोंग लेक जाना चाहिए। और पेंगोंग लेक यदि कहा जाए लेह लद्दाख की आत्मा है तो वो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। दोस्तों आपकी कृपा से, भगवान की कृपा से और अपने शौक़ के कारण मैं दो बार इस पेंगोंग झील के दर्शन कर चुका हूँ। और जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि हमने जो जानकारी दी आप उनको पढ़कर वहाँ क्या-क्या देख सकते हैं, क्या नहीं देखना चाहिए, कब जा सकते हैं, कैसे जा सकते हैं, हमने ये जानकारी आपके लिए संजो के लाए हैं। और कब जा सकते हैं, किसमें हमने जिक्र करा जून से सितंबर तक आप जा सकते हैं और <clears throat> प्रकृति के बीच में अपना समय बिता सकते हैं। जैसे कि आप फोटो में देख पा रहे हैं, लेह लद्दाख जब, जब हम जाते हैं और पेंगांग के ओर आगे बढ़ते हैं तो ये चांगला पास आता है जो कि काफ़ी ऊंचाई पर है। और अपनी यात्रा के दौरान हमने यहाँ कुछ फोटोग्राफ भी खींचे थे। और अब आप देख पा रहे हैं ये पेंगोंग लेक का दृश्य। जी हाँ, पेंगोंग लेक भारत और चीन के बीच की सीमा के बीच में वो झील है जो कि उन्नीस सौ बासठ में चीन ने काफ़ी इसका हिस्सा हथिया लिया था और भारत के हिस्से में कुछ कम हिस्सा आया था, लेकिन अभी भी जो हिस्सा है भारत के हिस्से में उसमें काफ़ी कुछ सुंदरता बाकी। और आप चित्र में देख पा रहे हैं कि वहाँ जाकर आप खुद को प्रकृति से जुड़ा महसूस करते हैं। ये हमारे ग्रुप का फ़ोटो है जो हमारे साथ में गया था। और अपनी दोनों यात्राओं में मैंने <clears throat> यहाँ पर काफ़ी समय व्यतीत करा और समय अलग होता है। ये भारत का तिरंगा वहाँ पर लहरा रहा है और भारतीय सेना यहाँ पर हमेशा चौकस रही है, आज भी है। आज की तारीख में भी हम यहाँ पर बैठे हैं और चीन से प्रतिबद्ध है कि हमारी एक इंच भी ज़मीन हम चीन के पास नहीं जाने देंगे। दोस्तों पेंगोंग लेक से राष्ट्रीयता का भाव भी जुड़ा है और खासकर देशभक्ति का भाव यहाँ जाते से ही हमें देखने को मिलता है, क्योंकि भारत के एक एक इंच महत्वपूर्ण है। अब मेजर शैतान सिंह को आप देख पा रहे हैं, इनकी यदि गाथा की बात नहीं की जाए तो लेह जाना, पेंगोंग लेक जाना कोई मायने नहीं रखता है। और उन्नीस सौ बासठ के युद्ध में जो इनका जो बलिदान था वो हम यहाँ देते, दे आपको दिखा रहे हैं, आप पढ़ सकते हैं, क्योंकि मेजर शैतान सिंह ने जो उस समय बहादुरी दिखाई थी वो आज भी याद की जाती है और इसीलिए उन्हें परमवीर चक्र भी दिया गया था। तो दोस्तों जब कभी आप लेह लद्दाख जाते हैं और पेंगोंग लेक की तरफ जाते हैं तो इस शहीद के उस स्मारक स्थल पर जरूर जाए जहां पर भारतीय सेना की इस सिपाही ने अपना सर्वस्व निछावर कर भारतीय सेना और भारतीय तिरंगे की अस्मिता के लिए अपनी जान गंवाई थी और चीन के सैनिकों को उनकी नानी याद दिला दी थी।